नमस्काय दोस्तों आज मैं आपने वीडियो के जरे आपको बताने जारी हूं मानसुन में ज़्यादा जड़ते और टूटते हैं बाल ऐसे रखें इनका ख्याल प्यारे दोस्तों बारिस के मौसम में आम दिनों के मुकाबले बाल ज्यादा जड़ते हैं बाल के जड़ने के कई कारण हो सकते हैं जैसे बारिस के पानी का इंफेक्शन, जड़ों का कमजोर होना, साफ सफाई का ध्यान ने रखना, होशक तत्वों की कमी, डैंडरफ, तनाव आदी, अगर आप भी बालों के जड़ने के डर से बारिस को खुल कर मजा नहीं ले पा रहे हैं, तो बालों के जड़ने और ज्यादा तूटने की समश्या से बचने के लिए, आज मैं आपको कुछ घरे लूप चार बताने जा रही हूँ, जो आपको काफी मददगार होंग ये इस प्रकार से है, प्याज से बाल बनेंगे मजबूद, प्याज में सलफर अधिक्ता में पाया जाता है, इसके प्रयोग से बालों का तूटना बंदो जाता है, इसे प्रयोग करने के लिए सबसे पहले प्याज को काट कर उसके कई टुकड़े कर लीजे, इसके बाद उ पिर इसे 30 मिन्ट तक इसी प्रकार से रहने दे उसके बाद आप अपने बालों को धो लें। उड़द की डाल से आएंगे नए बाल। मौनसून में बाल कमजोर या ज़ड रहे हैं तो उड़द की डाल बड़े काम में आ सकती है। उड़द की डाल को उबाल कर फीच ले, रात को सोने से पहले इसका लेप सरपर करें। कुछ दिनों तक करते रहने पर आपके जड़े हुए बाल की जगेप पर बाल उगने शुरू हो जाएंगे और आपका गंज़ापन समापत हो जाएगा। बालों में लगाने के साथ साथ इस मौसम में उड़द की डाल को अपने खाने में भी इस्तमाल में लाएं, इससे आपको काफी पोशकता तुपरापत होंगे। ये बालों को जरूरी प्रोटीन और मिनरल्स भी देती है। मेथी के बीज़च मतकारी। मेथी को पूरी राद भी गोदीजे और फिर सुभै उसे गाड़ी धाही में मिलाकर अपने बालों पर लगाएं पेस्ट बनाकर। बालों को धोलें इस्ते रूसी और सिर्की तौचा के विकार समाप्त होंगे। मेथी में निकोटिनिक एसीड और प्रोटिन पाये जाता है जो बालों की जड़ों को पोशन पहुंचाता है और बालों की ग्रोथ भी बढ़ाता है। निम्बू ब्याकारगर पांच चमच धाई, एक चमच निम्बू का रस, दो चमच कच्चे चने का पाउडर इन सब को मिलाकर एक भावती असान से तरीके से आप पेस्ट बनाकर अपने बालों पर लगाएं इस मिल्स को अपने सिर पर लगा रहने देख एक घंटे के बाद अपने सिर को दोने, आपके जड़ते होए बाल रुख जाएंगे और आपके बाल की जो समच्या है वो समाप्त हो जाएगी, बालों के लिए कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ते में डेर सारी ओशेदी पाई जाती है, भारती भोजन में इसका प्रयोग सदियों से हो रहा है, आम इस्तमाल में अगर आप लाएंगे तो आपके बाल मुलाई में और चमकीले भी बनेंगे, साथ में सबी समच्या से आपको निजात मिल जाएगा, इसके लिए कड़ी पत्तों को नारियल के तेल में तब तक उबालें, जब तक कि वेक काले ना हो जाएं, उसके बाद तेल को ठंडा करके सीसी में डाल कर रख लें और सीसी काच्की होनी चाहिए, और जब भी आप सर्द होएं उससे पहली रात इस तेल को अपने बालों की जड़ों पर लगाएं और हलके आतों से मालिश करें और सुगह अपने बालों को सैंपू कर लें, इस प्रकार से आपके बालो की ये समश्या समाप्त हो जाएगी